देखिए इस आईपीओ को, Paytm का जो आईपीओ है इसको सबसे बड़ा आईपीओ माना जा रहा है अब तक का, जो कि मार्केट से लगभग लगभग 18,300 करोड़ रुपीस के आसपास ये उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और अब देखिए जो अगर हम इसके प्राइस बैंड की बात करते हैं तो दो हज़ार रुपये के आसपास का ये शेयर प्राइस बैंड इन्होंने निकाला है। और अगर मैं इसके देखिए कुछ फाइनेंशियल्स की बात करता हूँ तो 2019 में जो इसका पैट था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था, वो था बयालीस हज़ार तीन सौ नौ करोड़ रुपीस के आसपास, जो कि मार्च 2020 में घटा उनतीस हज़ार चार सौ चौबीस करोड़ रुपीस के आसपास रहा। उसके बाद मार्च 2021 में फिर से घटा, जो रहा सत्रह हज़ार दस करोड़ रुपीस के आसपास। तो देखिए लगातार तीन सालों से जो बयालीस हज़ार करोड़ रुपए पैट आता था प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो अभी 2021 में मार्च में सत्रह हज़ार करोड़ रुपीस के आसपास खड़ा है। और जून 2020 वाले क्वार्टर की बात करते हैं तो इसमें दो हज़ार आठ सौ चवालीस करोड़ रुपए रहा। और जून 2021 की बात करते हैं तो यहाँ पे ये बढ़ता हुआ दिखा है क्वार्टरली 3,819 करोड़ रुपीस के बाद के आसपास। अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात करते हैं तो देखिए ईयर ऑन ईयर इसमें बहुत ही काफ़ी घाटा भी देखा गया है, जहां बयालीस हज़ार करोड़ रुपीस के आसपास प्रॉफिट आता था 2019 में, अब दो दो हज़ार इक्कीस में सत्रह हज़ार करोड़ रुपीस के आसपास आया है। तो देखिए क्योंकि कंपटीशन में बहुत सारी ऐप ऑलरेडी आ चुकी हैं, जैसे क्रेड ऐप की बात करते हैं या फिर फ़ोन पे की बात करते हैं, तो गूगल पे की बात करते हैं, अमेजोन पे की बात करते हैं, तो इस तरह से बहुत सारी कंपनीज ऐसे हैं जो बहुत तगड़ा कंपटीशन Paytm को दे रही हैं फ़िलहाल। और अगर हम इसके रिवेन्यूज़ की बात करते हैं तो पहले जो 2019 में सत्तासी हज़ार करोड़ रुपीस के आसपास का जो रिवेन्यू था वो जून 2020 में बढ़ा था, लेकिन उसके बाद फिर से दोबारा घटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो देखिए जो रिवेन्यू है उसमें भी खास ग्रोथ नहीं है कंपनी की। और जो इसका आईपीओ आ रहा है वो बहुत ही महंगा आईपीओ है। जो ये अमाउंट इन्होंने प्राइस बैंड जो रखा है 2000 से 2100 के आसपास का, ये बहुत ही हाई प्राइस है। और अगर देखिए मैं बात करूं Rating की, जो इसको Rating मिली है वो अभी 3.6 के आसपास Rating मिली है, ओवरऑल जो Rating मिली है इस आईपीओ को। और एक जो सबसे बड़ी बात यह है कि मार्केट के अंदर जितने भी आईपीओ आए हैं अभी लास्ट टाइम, तो देखिए जो आईपीओ में पैसा लगाते हैं ओपन मार्केट में, तो उन्हें जो आईपीओ में पैसा लगाते हैं वो अपने शेयर को कभी भी बेच सकते हैं, कभी भी खरीद सकते हैं। जो छोटे मोटे इन्वेस्टर होते हैं, जैसे कि हम, जैसे मान लो हमने आईपीओ में पैसा लगाया और जिस दिन आईपीओ लॉन्च हुआ उसी दिन हम उस शेयर को बेच सकते हैं। लेकिन जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं जिनका 100-100 करोड़, 200-200 करोड़ रुपए का आसपास का अमाउंट लगा हुआ होता है, उनकी एक टाइम बाउंडेशन होती है जो दो महीने के अप्रोक्स होती है, यानी कि दो महीने से पहले पहले वो इस पैसे को, इस शेयर को नहीं बेच सकते। तो देखिए अब होता क्या है, अब जितने भी सात आठ महीने या एक साल से हम कह सकते हैं आईपीओ आए हैं, उनको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। और रिस्पॉन्स मिलने के बाद लगभग लगभग 50 परसेंट जो आईपीओ हैं 50 टू 60 परसेंट जो आईपीओ हैं, उनमें आपने, अगर आपने ध्यान दिया हो तो स्पेशली उनके अंदर बहुत ही तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। जैसे मान के चलो मैं देवयानी की बात करता हूँ तो इसका जो पहले अपना हाई बनाया था वो एक सौ डेढ़ सौ के आसपास का हाई बनाया था, उसके बाद ये एक सौ तेरह रुपये के आसपास काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट करा है, उसके बाद ये भगा है। और बहुत सारे ऐसे आईपीओ हैं जिन्होंने अपना बहुत ही अच्छा हाई बनाया और हाई बनने के बाद एकदम से डाउन मार गए। देखिए उसकी वजह क्या है, जो दो महीने का टाइम बाउंडेशन होता है बड़े इन्वेस्टर्स का, दो महीने के बाद वो अपना पैसा निकालना स्टार्ट कर देते हैं धीरे धीरे। और उसमें क्या होता है, जो छोटी मछली होती है, बड़ी मछली अपना एग्जिट कर जाती है और जो छोटी मछली होती है वो जाल में फंस कर रह जाती है, यानी कि वो ऊपर के भाव पे खरीद के रह जाते हैं, या फिर अगर आईपीओ में पैसा लगाया तो वो ऊपर के भाव पे ही रह जाते हैं और वो शेयर फिर नीचे आता चला जाता है। अब वो शेयर ऊपर कब उठेगा, जब उसके कोई फाइनेंशियल रिजल्ट्स अनाउंस होंगे, और वो भी अगर मान के चलो पॉजिटिव होते हैं तो शेयर में जो मूव आएगा, यानी कि जो जिस प्राइस पे आया था, यानी कि मैं मान के चलो इस आईपीओ की बात करता हूं तो देखिए इक्कीस बाईस सौ रुपए के आसपास आ रहा है, ये तेईस चौबीस सौ जा, जा करके फिर इसके अंदर उसी दिन आपको हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और अठारह सौ, सोलह सौ, पंद्रह सौ के आसपास ये क्लोज होगा। तो क्या होगा, अब धीरे धीरे ये नीचे आता चला जाएगा बारह सौ के आसपास, बारह सौ के आसपास आएगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि आपने जैसे अलॉट कर, आपने, आपने आईपीओ लगाया इक्कीस सौ रुपए के आसपास आपको मिला, आपने बाईस तेईस सौ पे प्रॉफिट बुक नहीं किया लॉन्ग टर्म के लिए सोच करके, अब ये सत्रह सौ, सोलह सौ, पंद्रह सौ के आसपास ट्रेड करता रहेगा। अब जब इसके फाइनेंशियल रिजल्ट आएंगे तो ये ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ, तीन सौ या चार सौ रुपये चढ़ेगा, यानी कि उन्नीस सौ के आसपास चढ़ेगा, या इक्कीस सौ फिर भी नहीं पहुंच पाएगा। एक सपोज करके चल रहा हूं मैं बात को। तो जो पिछले कुछ टाइम से आईपीओ आए हैं उसमें यही हुआ है, क्योंकि पहले कुछ इन्वेस्टर्स हैं जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर हैं उनकी तरफ से ये भी सभी को एक एप्लीकेशन भी लगाने की कोशिश की गई थी, पता नहीं वो लगाई कि नहीं लगाई, कि जो ये इन्वेस्टर हैं जो दो महीने में एग्जिट कर जाते हैं अपने अमाउंट से, उनका जो टाइम पीरियड है वो कम से कम सिक्स मंथ या फिर एट मंथ के आसपास होना चाहिए। तो इस तरह की पहले भी काफ़ी जो है एप्लीकेशंस लगी हैं, लेकिन उस पर क्या हुआ है अभी तक क्या नहीं हुआ ये इसका पूरी मेरे को जानकारी नहीं है। तो इस आईपीओ को देखिए, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस आईपीओ को, तो देखिए आप ओपन मार्केट में इस शेयर को खरीदिए। जब ये आपको मान लो अठारह सौ के आसपास मिले तो आप लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ सकते हैं। बाकी अगर मैं फाइनेंशियल्स की बात करूं तो फाइनेंशियल इस कंपनी के अभी स्ट्रॉन्ग दिख नहीं रहे हैं।
तो इस आईपीओ में सिर्फ जोखिम लेने वाले निवेशकों को ही पैसा लगाना चाहिए। बाकी जो छोटे निवेशक हैं जो बिल्कुल भी आ, बिल्कुल भी जोखिम उठाना नहीं चाहते उनको पैसा नहीं लगाना चाहिए। और भी बहुत सारे आईपीओ खुलने वाले हैं तो उसमें आप मौका ढूंढिएगा, उसके भी बारे में हम आपको पूरा बताएंगे।
और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस भी मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।